तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे क्या बोला गया है। Write an equation to show the reaction between plaster of Paris and water. तो हमें यहाँ पे Plaster of Paris और वाटर की यहाँ पे रिएक्शन बतानी है और प्रोडक्ट साइड हमारे यहाँ पे क्या बनेगा वो भी हमें यहाँ पे बताना है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या होगा। तो सबसे पहले Plaster of Paris का यहाँ पे फॉर्मूला लिख देते हैं, जो कि यहाँ पे क्या होता है C A S O four dot मतलब हमारा क्या होता है मल्टीप्लाई कर रहा है हाफ ऑफ वाटर से, तो हाफ एच टू हो जाएगा, प्लस हमारा जो वाटर बनेगा वो यहाँ पे क्या बनेगा three by two H two O बनेगा। ठीक है, ये हमारे यहाँ पे बैलेंस इक्वेशन बता रहा हूँ। और यहाँ पे जो रिएक्ट करके बनाएगा हमारा क्या बनाएगा, जिप्सम बनाएगा, जो कि यहाँ पे क्या होता है C A S O four dot मतलब मल्टीप्लाई टू एच टू ओ। ठीक है, ये जो हमारा है ये हमारा क्या है, Plaster of Paris है। ये क्या हमारा Plaster of Paris है और ये हमारे यहाँ पे क्या बन रहा है, ये हमारा वाटर है। और ये दोनों मिलके जो बनाएंगे ये हमारा क्या बनाएंगे, जिप्सम बनाएंगे, G Y P S U M. ठीक है, ये हमारा रिएक्शन यहाँ पे मैंने लिख दिया है। हम चाहे तो जिप्सम से, हम चाहे तो जिप्सम से Plaster of Paris और वाटर भी बना सकते हैं। जिप्सम हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिएक्टेंट साइड आ जाएगा, और यहाँ पे Plaster of Paris और वाटर प्रोडक्ट साइड आ जाएंगे। और वो जो रिएक्शन कहलाई जाएगी वो हमारी कौन सी कहलाई जाएगी, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। वो हमारी कौन सी कहलाई जाएगी, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। जो हमारा क्या होता है, एक कंपाउंड से दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट बने वो हमारा डिकम्पोजिशन रिएक्शन हो जाता है। तो वहाँ पे हीट करेंगे तो हमारा ये प्रोडक्ट बन जाएगा Plaster of Paris and water. But हमें यहाँ पे जो बताना था, यहाँ पे Plaster of Paris और वाटर का रिएक्शन बताना था, जो कि यहाँ पे जिप्सम बन रहा है। होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।